JHUNJHUNU में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी ने डीएपी संकट और फसल मुआवजा सहित विभिन्न मांगों को लेकर कलेक्ट्रेट पर धरना दिया। डीएपी संकट, फसल मुआवजे सहित विभिन्न मांगों को लेकर भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी ने कलेक्टर को राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन दिया। धरने के दौरान किसान नेताओं ने कांग्रेस और बीजेपी पर आरोप लगाते हुए कहा कि दोनों पार्टियों को किसानों पर राजनीति न करके उन्हें राहत देने का काम करना चाहिए। किसान नेता फूलचंद बरबड़ ने कहा कि देश में अन्नदाता की हालत खराब होती जा रही है, उनकी मूलभूत समस्या बिजली पानी को लेकर सरकार गंभीर नहीं है। समय पर बिजली नहीं मिल रही है, जिस कारण फसलों का उत्पादन नहीं हो पाता है, फसलें खराब हो रही है। डीएपी का संकट भी लगातार जारी है। राज्य सरकार को जिले में फसल खराबे की गिरदावरी कराकर फसलों को किसानों को जल्द मुआवजा देना चाहिए, जिससे किसानों के सामने खड़ा आर्थिक संकट कुछ हद तक कम किया जा सके।
आज का ये धरना मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी द्वारा दिया जा रहा है। देश में बढ़ती हुई महंगाई और पेट्रोल, डीजल और रसोई गैस पर दोनों सरकारों पर जिस प्रकार से वेट लगा करके उसको महंगा कर दिया गया है। 115 रुपया प्रति लीटर पेट्रोल अब इस झुंझुनू में बिक रहा है। हिंदुस्तान के 23 स्टेट्स में सबसे महंगा राजस्थान में मिल रहा है। इसी प्रकार से जिले की भी कुछ समस्याएं जिसमें डीएपी है, डीएपी किसी भी दुकान पर डीएपी मिल नहीं रही है, किसान परेशान है। फसल बहुत बुरी तरीके से खराब हुई और उसका हमने बार बार ज्ञापन दिया कि इसका वो गिरदावरी करके मुआवजा दिया जाए, लेकिन सरकार उस पर कोई गंभीरता से उस पर विचार नहीं कर रही है। नए जिले में पानी का जो स्तर गिरता जा रहा है, यमुना जल समझौते का जो प्रस्ताव था उसको ठंडे बस्ते में डाल दिया है। इसलिए हमारी इन मांगों को लेकर के पेट्रोल, डीजल, महंगाई, निजीकरण और ये जो आपकी जिले की जो समस्याएं हैं इनको लेकर के आज एक दिन का धरना मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी द्वारा दिया जा रहा है।